माँ, हमें बहुत भूख लगी है।
बच्चों, अभी घर में थोड़ा ही अनाज बचा है। मैं अभी थोड़ी ही देर में अनाज लाने के लिए बाहर जाऊंगी, तब तक तुम वो अनाज खा लो।
ठीक है मम्मी।
लाडो बच्चों को वो अनाज दे देती है।
बच्चों, अनाज खाने के बाद तुम दोनों पढ़ाई के लिए बैठ जाओ। मैं अभी अनाज लाने के लिए बाहर जा रही हूँ, मुझे आने में देर हो सकती है। मेरे जाने के बाद तुम अंदर से दरवाजा लगा लेना और जब तक मैं वापस नहीं आती तब तक किसी के लिए भी दरवाजा मत खोलना।
ठीक है मम्मी, अपना ख्याल रखना। Bye bye.
लाडो अपने घर से निकल पड़ती है। लाडो के जाते ही बच्चे अंदर से दरवाजा लगा लेते हैं।
अरे ओ मेरे कामचोर पति, जरा कंबल से बाहर आ जाओ और बाहर जाकर कुछ खाने के लिए लेकर आओ। मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। मेरा नहीं तो कम से कम अपने बच्चे का तो सोचो। एक तो खाने के लिए अनाज नहीं है और ऊपर से ये टूटा फूटा घर, सारी ठंडी हवा यही घोंसले में आ रही है।
कालू कंबल से बाहर आ जाता है।
अरे जा रहा हूँ मेरी माँ, इस घर में मेरी कोई इज्जत ही नहीं है। रोज तो मैं सुबह होते ही अनाज लाने बाहर जाता हूँ, तब तो तुम कुछ नहीं बोलती, लेकिन आज सिर्फ एक दिन के लिए मैं जरा देर तक क्या सोता रहा, तुमने मुझे कामचोर बोल दिया।
कालू गुस्से में अपने घर से निकल पड़ता है।
हाय रे, ये मेरी फूटी किस्मत। एक तरफ ये मेरा अकेलापन और दूसरी तरफ ये ठंड का मौसम। ये गोबर का घोंसला किसी काम का नहीं है। अकेले जिंदगी जीना कितना मुश्किल होता है। सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक सारा काम अकेले ही करना पड़ता है। काश मेरे भी बच्चे होते, मेरे बुढ़ापे का सहारा बनते। चलो जाने दो, ये सब सोच के भी क्या फायदा है। अभी मुझे बहुत जोरों की भूख लगी है, बाहर जाकर कुछ खाने को लेकर आती हूँ।
मीनू मौसी भी अनाज लाने के लिए बाहर आ जाती है। कालू बाहर आते ही एक पेड़ पर आकर बैठ जाता है। तभी उसे लाडो उड़ते हुए जाती दिखाई देती है। वो लाडो को आवाज लगाता है,
लाडो, अरे ओ लाडो।
कालू की आवाज सुनते ही लाडो इधर उधर देखने लगती है। तभी उसे नीचे पेड़ पर कालू दिखाई देता है। वो नीचे आ जाती है।
अरे कालू भैया, आप आप इतनी ठंड में बाहर क्यों बैठे हो?
अरे क्या बताऊं लाडो, मैं आराम से कंबल ओढ़कर घर में आराम कर रहा था, वो मेरी पत्नी से देखा नहीं गया और अनाज लाने के लिए मुझे इस कड़कड़ाती ठंड में बाहर भेज दिया। वैसे तुम बताओ, तुम कहाँ जा रही थी?
मैं भी अनाज लाने के लिए बाहर आ गई थी।
वो दोनों बातें कर ही रहे थे, तभी उन्हें मीनू मौसी भी वहां से जाती हुई दिखाई दी।
मीनू मौसी, ओ मीनू मौसी, इधर देखिए।
मीनू मौसी भी उन दोनों के पास आ जाती है।
अरे लाडो और कालू, तुम दोनों यहाँ पर कैसे?
हम दोनों अनाज लाने के लिए बाहर आ गए हैं। आप बताओ, आप कहाँ जा रही थी?
मैं भी उसी काम के लिए बाहर आ गई हूँ।
ये तो बहुत अच्छा हुआ, चलो हम साथ मिलकर अनाज लाने चलते हैं।
तीनों वहां से निकल पड़ते हैं। उड़ते उड़ते वो तीनों बहुत दूर आ गए थे। तभी उन्हें एक जगह पर अनाज का खेत दिखाई देता है। वो तीनों नीचे आ जाते हैं।
वाह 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 वाह, कितनी अच्छी फसल है। अब तो मुझसे रहा नहीं जा रहा। पहले मैं यहीं पर ही पेट भर अनाज खाऊंगी, उसके बाद घर ले जाने के लिए अनाज इकट्ठा करूंगी।
अरे मीनू मौसी, मैं और लाडो भी ऐसा ही करने वाले हैं।
तीनों वहीं पर पेट भर अनाज खा लेते हैं।
अरे अरे मीनू मौसी, ये क्या कर दिया आपने?
अरे क्या करूं कालू, मुझसे रोका नहीं गया। अब मेरी उम्र हो गई है ना, तो ऐसा मेरे साथ अक्सर होता है। अरे साथियों, अब जल्दी से जितना हो सके उतना अनाज जमा कर लो। अब हमें यहाँ से चलना चाहिए। इस खेत का मालिक कभी भी यहाँ पर आ सकता है।
तीनों मिलकर बहुत सारा अनाज जमा करते हैं और वहां से निकल पड़ते हैं। वो तीनों इंसानी बस्ती के पास से गुजर रहे थे। तभी मीनू मौसी उन दोनों से कहती है,
अरे दोस्तों, क्या हम थोड़ा रुक सकते हैं? मैं बहुत थक गई हूँ, थोड़ा आराम करके फिर से निकलेंगे। ठीक है मीनू मौसी।
तीनों पास वाले बस्ती के पेड़ पर आकर रुक जाते हैं।
अरे यहाँ पर तो पीने के लिए पानी भी है। अच्छा हुआ, मुझे बहुत प्यास लगी है। अरे वाह, कितना मीठा पानी है। भला हो उसका जिसने भी ये पानी यहाँ पर रखा।
अरे मीनू मौसी, यहाँ पर पास में ही एक इंसानी बस्ती है ना, तो किसी इंसान ने ही यहाँ पर ये पानी रखा होगा।
हाँ, ये पानी सच में बहुत मीठा है।
वो तीनों बातचीत कर ही रहे थे, तभी कालू की नजर इंसानी बस्ती की तरफ चली गई। उसने देखा वहां पर एक जगह कुछ इंसान मिलकर अपना घर बना रहे थे।
अरे ओ कालू, क्या हो गया? तू कहाँ पर खो गया?
अरे मीनू मौसी, वो देखो, वहां पर कुछ इंसान अपना घर बना रहे हैं।
हाँ, मुझे दिख रहा है, लेकिन इसमें इतना चौंकने वाली क्या बात है?
मैंने इंसानी घर तो बहुत देखे हैं, लेकिन बनाते हुए पहली बार देख रहा हूँ। ये किस तरह का गोबर है जो ये घर बनाने में इस्तेमाल कर रहे हैं?
अरे बुद्धू, वो गोबर नहीं, उसे सीमेंट कहते हैं। सीमेंट पानी और मिट्टी की मदद से इंसान अपने घर बनाते हैं। दो ईंटों के बीच में उस मिश्रण को डालकर दीवार बनाते हैं। जब ये सूख जाता है तो बहुत पक्का बनता है। चाहे कितनी भी तेज बारिश क्यों ना हो, इसे कुछ नहीं होता। कोई भी मौसम हो, सीमेंट से बनाए हुए घर को कुछ भी नहीं होता।
हाँ कालू भैया, लेकिन सीमेंट का इस्तेमाल करते समय बहुत सावधानी बरतनी पड़ती है। हाथों में हैंड ग्लोव्स, पैरों में बड़े बड़े जूते और घर बनाने के लिए बहुत सारे औजार भी लगते हैं। और सबसे जरूरी बात, अपनी सेफ्टी के लिए सिर पर हेलमेट पहनना कंपलसरी होता है।
अरे बाप रे, मुझे तो ये सब पता ही नहीं था।
कैसे पता चलेगा, तू इंसान थोड़ी ना है। वो तो मेरा और लाडो का बचपन इंसानी बस्ती में बीता है, इसीलिए हमें ये सब पता है।
अरे साथियों, हम तीनों बहुत देर से बाहर हैं। हमारे घोंसले यहाँ से बहुत दूर है। मेरे बच्चे घर पर अकेले हैं। अब हमें वापस अपने अपने घर जाना चाहिए।
हाँ लाडो, गोरी और जग्गू भी मेरी राह देख रहे होंगे। चलो हम चलते हैं।
तीनों वहां से अपने घर की तरफ लौट पड़ते हैं। घर आते आते उन्हें रात हो गई थी।
बहारो फूल बरसाओ, मेरा महबूब आया है, मेरा महबूब आया है। अरे अनाज लाने गए थे या उगाने गए थे? कहाँ थे इतनी देर? मेरे पेट में जो चूहे दौड़ रहे थे वो दौड़ दौड़ कर मर गए। अब दे दो वो अनाज।
गोरी और जग्गू कालू ने लाए हुए अनाज पर टूट पड़ते हैं। अनाज खाने के बाद दोनों सो जाते हैं, लेकिन कालू को नींद नहीं आ रही थी। वो बार बार सीमेंट के घर के बारे में सोच रहा था। जैसे तैसे करके रात गुजर गई। सुबह होते ही कालू लाडो और मीनू मौसी को अपने बातचीत करने वाले जगह पर लेकर आया।
अरे कालू, ऐसा क्या हो गया जो तू इतनी सुबह सुबह हमें यहाँ पर लेकर आ गया?
अरे बताता हूँ बताता हूँ। जब से हम उस इंसानी बस्ती से लौटे हैं तब से मुझे नींद ही नहीं आई।
क्यों कालू भैया?
जब से मैंने इंसानी बस्ती में इंसानों को सीमेंट की मदद से घर बनाते हुए देखा है, तब से मेरे मन में बस एक ही ख्याल आ रहा है कि क्यों ना हम भी उसी सीमेंट से अपने घर बनाएं।
अरे हाँ, आइडिया तो बहुत अच्छी है कालू, लेकिन हमें सीमेंट कहाँ से मिलेगा?
हाँ कालू भैया, बाकी सब चीजें तो हमें मिल जाएंगी, लेकिन सीमेंट कहाँ से मिलेगा?
अरे लाडो, अगर ऊपर वाले ने चाहा तो अभी इसी वक्त हमें सीमेंट मिल जाएगा।
वो तीनों बातें कर ही रहे थे कि तभी
दोस्तों, क्या आप भी वही सोच रहे हो जो मैं सोच रहा हूँ? तो फिर चलो काम पर लगते हैं।
कालू प्लास्टिक के कैरी बैग की मदद से हैंड ग्लोव्स और जूते बना लेता है और बांस की लकड़ी से हेलमेट बनाता है। मीनू मौसी मिट्टी से ईंटें बनाती है और लाडो मिश्रण बनाने के लिए पानी और छोटे छोटे कंकड़ इकट्ठा करती है। तीन दिन लगातार मेहनत करने के बाद तीनों मिलकर तीनों के लिए अलग अलग तीन सीमेंट के घर बना लेते हैं।
गुड जॉब साथियों, हमारे सीमेंट के घर बनकर तैयार हैं। अब हमें भी हर बार मौसम बदलने पर बार बार घर बनाने की कोई जरूरत नहीं है।
हाँ कालू भैया, ये सब आपके आइडिया की वजह से हुआ है। और वो कहते हैं ना, अगर किसी चीज को तुम अपने दिल से चाहो तो पूरी कायनात उसे तुमसे मिलाने की कोशिश में लग जाती है।
हाँ कालू, तेरा जवाब नहीं।
रात हो जाती है, तभी कालिया कौवा उन तीनों के घर के पास आ जाता है। जब तीनों मिलकर सीमेंट के घर बना रहे थे तब कालिया उन पर नजर रख रहा था। मैं भी मेरा सीमेंट का घर बनाऊंगा। तभी कालिया की नजर बचे हुए सीमेंट की थैली पर चली जाती है। वो उस थैली को चुराकर उन घरों से थोड़ा दूर आ जाता है और अपना घर बनाने लगता है। जब कालिया अपना घर बना रहा था तब ना उसने सिर पर हेलमेट पहना, ना पैरों में जूते और ना हाथों में हैंड ग्लव्स। सुबह होते होते जैसे तैसे करके कालिया ने अपना सीमेंट का घर बना लिया। वो बहुत थक गया था, इसीलिए बिना हाथ पैर धोए वो वहीं पर सो गया। जब दोपहर को उसकी नींद खुली तब उसके पंखों और पैरों पर लगा हुआ सीमेंट सूख गया था और उसी वजह से वो हिल भी नहीं पा रहा था। कालिया जोर जोर से चिल्लाने लगा, अरे बचाओ, अरे कोई मुझे बचाओ। कालू कौवा पानी लेकर अपने घर की तरफ जा रहा था, तभी उसे कालिया की चिल्लाने की आवाज सुनाई दी। वो उसके पास आ गया। आते ही वो सारी बात समझ गया और देर ना करते हुए कालिया को पंछी एम्बुलेंस की मदद से डॉक्टर उल्लू चाचा के पास लेकर आ गया। उल्लू चाचा ने अपने औजारों की मदद से कालिया के पैरों और पंखों पर लगा सारा सीमेंट निकाल दिया। कालिया, अभी भी थोड़ा सीमेंट तुम्हारे पंखों और पैरों पर लगा हुआ है। ये लो, इसे दिन में दो बार अपने पंखों और पैरों पर लगाना। थोड़े ही दिनों में बचा हुआ सीमेंट भी निकल जाएगा।
क्यों साले साहब, अब पता चल गया आधा अधूरा ज्ञान जानलेवा हो सकता है।